नमस्कार दोस्तों, इस छोटा सा वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे आ, silica gel के बारे में। क्या दोस्तों आप लोग को पता है ये जो ज़्यादातर हम लोग ये ब्लू कलर का जो silica gel यूज़ करते हैं ये हैजर्डियस होता है, मतलब डेंजर होता है हम लोगों के लिए। हम लोग को तो पता नहीं चलता है, लेकिन ज़्यादातर इंडिया में ये ब्लू कलर का silica gel यूज़ करते हैं। देन अदर कंट्री में जो ब्लू कलर का silica gel होता है ना, ये बैन कर दिया गया है। अभी क्यों बैन कर दिया गया है और ये क्या हजर्ड है आज हम लोग जानने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखिए दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो, मेरा नाम है पंकज और आप लोग देख रहे हैं the engineering Waley YouTube channel. तो फिर चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जान लेते हैं कि जो silica gel है हम लोग क्यों यूज़ करते हैं transformer में। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं transformer है और जो कंजर्वेटर टैंक हम लोग का होता है जस्ट उसके ऊपर ही एक पाइप के थ्रू यहाँ पे Breather लगाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि फोटो में देख सकते हैं इसको Breather बोला जाता है। और जो Breather है इसके अंदर पे हम लोग क्या करते हैं, silica gel फिलअप करते हैं, मतलब डालते हैं। अभी हम लोग क्यों यूज़ करते हैं transformer में, देखिए जो transformer है ये हम लोग फील्ड में लगाते हैं transformer को, ठीक है। तो एयर में जितना टाइप का मॉइस्चर होता है तो मॉइस्चर कंटेंट अगर अंदर चला जाएगा तो transformer के लिए हार्मफुल होता है। अंदर का जो ऑयल है उसको डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो कम हो जाता है। तो जितना भी एयर में मॉइस्चर कंटेंट है ये जो silica gel उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और जो फ्रेश एयर है जो transformer अंदर ब्रीथ इन कर लेता है, ठीक है। जो transformer है एक टाइप का breathe in and breathe out करता है। जैसे कि इसका नाम Breather है, ये जो डिवाइस देख सकते हैं इसका नाम Breather है। Breather से ही पता चल रहा है कि ब्रीदिंग करना, तो जस्ट लाइक transformer ऐसे ब्रीथ करते हैं। तो ब्रीथ करते टाइम, ब्रीद इन करते टाइम जो एयर में जितने मॉइस्चर है यहाँ पे ऑब्जर्व कर लेता है silica gel और फ्रेश एयर अंदर जाने देता है। तो ऐसे करने से हमें जो transformer है हार्मफुल नहीं होता है, ओके। तो अभी दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि जो ब्लू कलर का जो silica gel है ये हार्मफुल क्यों है, मतलब हैजर्ड्स क्यों है। तो फ्रेंड बेसिकली तीन टाइप का silica gel होता है। यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू कलर का है, देन ऑरेंज कलर का है, देन व्हाइट कलर का है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स देख सकते हैं, जैसे कि यूरोप कंट्री में जो ब्लू कलर का जो silica gel होता है, यहाँ पे देख सकते हैं silica gel blue is banned in then some Europe countries due to is to its toxicity, ठीक है। ये टॉक्सिक होता है, ठीक है, मतलब हम लोग का जो ह्यूमन बॉडी है, बॉडी के लिए ख़राब होता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं वॉमिटिंग हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, नेसेंस हो सकता है, ठीक है। इस टाइप का कुछ मतलब इसका टॉक्सिक के वजह से कुछ इफेक्ट हो सकता है हम लोग का बॉडी में। तो इसके इसका जो कंपाउंडिंग जो होता है कोबाल्ट क्लोराइड होता है। तो इसलिए जो ब्लू कलर का जो silica gel होता है कुछ कंट्रीज़ में इसको बैन किया गया है। इसके वजह से सुनने में आया था कि कैंसर भी हो सकता है, ठीक है। तो ज़्यादातर जो ब्लू कलर का जो silica gel है इंडिया में ज़्यादातर यूज़ होता है, देन अदर कंट्री भी यूज़ होता है, लेकिन कुछ कुछ कंट्री में इसको बैन कर दिया गया है क्योंकि ये टॉक्सिक होता है और ये हजर्ड होता है। जो ऑरेंज कलर का जो silica gel होता है ये बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं orange colour silica gel is not toxic, hundred percent pollution free, ठीक है। इससे इसके वजह से कुछ पोल्यूशन भी नहीं होता है, ये मतलब सेव है ऑरेंज कलर का silica gel, ठीक है। और जो वाइट कलर का silica gel ये भी सेव होता है। आप लोग देखे होंगे कि जो ब्लू कलर का जो silica gel होता है, जब हम लोग transformer इसको लगाते हैं उस टाइम में ये जो एयर में जितना भी मॉइस्चर कंटेंट होता है वो एब्जॉर्ब करते करते इसका कलर पिंक कलर जैसा हो जाता है। देन इसको फिर से हम लोग क्या करते हैं, हीट करके या धूप में रख के इसका कलर धीरे धीरे फिर से ब्लू हो जाता है। मतलब इसको हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं हीटिंग करके। तो जब जब हीट होता है, जब इसको हीट करने के टाइम पे जब ये पिंक कलर से देन फिर से ब्लू कलर होता है, उस टाइम में कुछ गैसेस निकलता है, वो गैसेस हम लोग के लिए ख़राब होता है, ठीक है। नेचुरल तो ये ब्लू कलर होता है, जब ये मॉइस्चर कंटेंट ऑब्जर्व करने लगेगा, मतलब ऑब्जर्व करने लगेगा, और उस टाइम ये इसका कलर धीरे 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 पिंक हो जाता है। हम लोग को पता पता चल जाता है कि इसका रिप्लेस करने का टाइम आ गया है, ठीक है। तो इसको हम लोग हीटिंग करके फिर भी फिर से हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो इसके वजह से जो ब्लू कलर का silica gel होता है ये मतलब हजर्ड है, हार्मफुल है थोड़ा सा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.